Welcome back students. In this videos in this video second part of chapter number eight a shirt in the market. एक शर्ट बाज़ार में उसकी कीमत के बारे में हम देखते हैं प्रोडक्शन से लेके और लास्ट सेलिंग तक, ठीक है? उसके बारे में देखते हैं। अब उसके बारे में देखते देखते हम क्या पहुँचे, हम यहाँ पे आपके वीडियो में वेवर्स कोऑपरेटिव के बारे में देखेंगे। यानी वेवर्स जो होते हैं, जैसे हमने क्या देखा कि दादन प्रणाली देखा, हमने उसमें क्या देखा कि ये वाला हमने आपको बताया था कि putting out system putting out system के बारे में बताया। इसमें क्या होता है कि इसमें जो मर्चेंट होते हैं, यानी व्यापारी, इनको रॉ मटेरियल्स खरीद के देते हैं, जो गाँव में या शहर में भी छोटे छोटे फैमिली में भी अपना काम करते हैं ये लोग। ये लोग पूरी फैमिली सहित मिल के इसको तैयार करते हैं, रॉ मटेरियल से एक कपड़ा तैयार करते हैं और कप, कपड़ा, वही कपड़ा फिनिशिंग कपड़ा जब तैयार हो जाता है तो मर्चेंट उसके बदले लेके जाता है, उन्हें बहुत कम पैसा देता है। तो ये पूरी फैमिली इसमें तैयार करते हैं। तो इनकी सहायता के लिए कोऑपरेटिव जो होती है वो आई गवर्नमेंट के ज़रिए। तो वेवर्स को वो बहुत छोटे छोटे समूह में ये बटा गया है। वेवर्स कोऑपरेटिव, इस ये सारे वेवर्स जो मर्चेंट पे डिपेंडेंट होते हैं, ये ना होके ये किस पे डिपेंड हो गए? कोऑपरेटिव पे। यानी बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव में कुछ लोग मिल के काफ़ी एक साथ समूह के साथ साथ काम करते हैं, इस समूह के साथ ग्रुप में या समूह में काम करते हैं और इनको पूरा गवर्नमेंट इनको सहायता करती है, हेल्प करती है, ठीक है। The cooperative also does the marketing, इसको बाद में मार्केटिंग करती है कोऑपरेटिव। इसके बदले इन्हें काफ़ी अच्छा पैसा मिल जाता है इस कपड़े के बदले, ठीक है, जो लोग काम करते हैं। At times the government helps, अब इसमें गवर्नमेंट इनको खरीदने के लिए सब कुछ हेल्प करती है तैयार करने तक में। इसी प्रकार से एक उदाहरण है कि तमिलनाडु गवर्नमेंट एक प्रकार का एक प्रकार का एक प्रोग्राम लाई जिसका नाम था फ्री स्कूल यूनिफॉर्म प्रोग्राम। इसमें क्या था कि government procures the cloth for his programme, इस पावर के जरिए गवर्नमेंट क्या करती थी, इन हैंडलूम ओवर से क्या करती थी, माल तैयार करवाती थी, कपड़ा तैयार करवाती थी और इसके बदले इन्हें काफ़ी अच्छा सेलिंग करके इन्हें काफ़ी अच्छा पैसा देती थी, ठीक है। इसी को sales as through stores known as co-optex, इसको कोऑप्टेक्स भी कहते हैं, ठीक है। तो हमने ये देखा बेटा। अब हम आते हैं इसमें देखते हैं बेटा, the government exporting factory near Delhi. एक गवर्नमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री है दिल्ली के पास में, दिल्ली में। तो गवर्नमेंट एक्सपोर्टिंग यानी निर्यातक फैक्ट्री, जो गारमेंट, गवर्नमेंट मैंने कहा बेटा ये गारमेंट है, सॉरी। तो गारमेंट मतलब कपड़ा उद्योग की एक फैक्ट्री है जो निर्यात करती है, दिल्ली के पास में एक फैक्ट्री जो कपड़ा निर्यात का काम करती है। देखिए कैसे ईरोड, हमने ईरोड भी देखा, तमिलनाडु वाला जो बहुत बड़ा सा बाजार था, कैसे वहाँ पे कॉटन कपड़े का प्रोड्यूस होता था वेवर्स के जरिए और गारमेंट का एक्सपोर्ट होता था दिल्ली के आसपास फैक्ट्रियों के जरिए, ठीक है।
देखिए द गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री जो थी will use इन कपड़े को यूज़ करती थी किसमें? शर्ट टी शर्ट बनाने में, शर्ट बनाने में। यानी हमने क्या कहा कि उस फैक्ट्री को ले जाके देते थे, यानी वेबर से ले जाके मर्चेंट फैक्ट्री को देते थे। मर्चेंट क्या करती थी, इन कपड़ों को किसमें बनाती थी? शर्ट में बनाती थी। और the shirt will be export for foreign buyers, इसको कौन कहाँ पे बेचते थे? फॉरेन बायर्स, यानी विदेशी। ठीक है, among the foreign buyers are business person from the US and Europe who run a chain of store. और ये कहाँ चला जाता था बिकने में? अच्छे अच्छे माल जो होते थे स्टोर और यूरोप के बाज़ारों में बिक जाता। These large stores, ये बड़े बड़े स्टोर्स जो होते थे बिजनेस डायरेक्टली, ये strictly on their own term, ये अपने कंडीशन पे बेचते थे। यानी कहने का मतलब ये था बेटा कि ये जो फैक्ट्री अच्छे अच्छे ब्रांड पे टी शर्ट बनाती थी, ये टी शर्ट को कौन खरीदता था? हमारे ही देश में जो बाहर से आने वाली बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ हैं, कंपनियाँ हैं यूएस की, यूरोप की, ये लोग लेती थी और इसको अपने कंडीशन पे इसको बेचती थी। देखिए तीन हज़ार से जो स्टार्टेड हुआ था, यानी four quintal fifteen hundred per quintal cotton से स्टार्ट हुआ और यहाँ तक आ गया बेटा। अब इसका क्या था? They demanded the lowest prices for the supplier. इसमें सप्लायर के लोवेस्ट प्राइस ये डिमांड आया, मतलब डिमांड क्यों आया? क्योंकि प्राइस थोड़ी कम थी। इसमें इसका मतलब क्या हुआ? The set high standard for equality of production, quality of production. इसमें हाई स्टैंडर्ड प्रोडक्शन की क्वालिटी भी हाई स्टैंडर्ड थी, एंड टाइमली डिलीवरी, और टाइम पे डिलीवरी भी हो जाती थी, मतलब अच्छी क्वालिटी, पैसा कम और टाइम पे डिलीवरी। एनी डिटेक्स और delay in delivery of dealt with the strictly, और किसी भी तरीके से डिले नहीं होता था कपड़े में। सो द एक्सपोर्टर, इस तरीके से जो एक्सपोर्टर था यानी व्यापारी जो था, try his best to meet the condition set by this powerful buyers. और इस प्रकार से क्या करता था कि एक्सपोर्टर ट्राई ट्राई करता था कि बेस्ट, यानी जो उसके खरीदार थे बहुत अच्छे तरीके से खरीदार और तैयार करने वाले के बीच में एक अच्छा संबंध हो, ठीक है, पावरफुल हो, इस प्रकार से पावर, ठीक है। अब आगे देखते हैं बेटा। Forced force faced faced with such pressures from the buyers, buyers पे कुछ यानी खरीदार पे कुछ प्रेशर था। क्या प्रेशर था कि गवर्नमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री, जो गवर्नमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री थी वो क्या करती थी, ट्राई टू कट कॉस्ट, कुछ कॉस्ट को काट लेती थी पैसे को। क्यों कि they get the maximum work out of the workers at the lowest possible wage. और ऐसा they get the, वे क्या करते थे, they get the maximum work, ज़्यादातर काम कर के बदले क्या पाते थे, out of the workers and the lowest possible, और बहुत कम पैसा पाते थे, बहुत कम यानी काम अधिक और पैसा कम। This way they can maximise their own profit, उनको काफ़ी अधिक से अधिक प्रॉफिट होता था। And also supply the government to foreign buyers at at a cheap price, और वो हाई रेट पे उसे यानी कि विदेशी कंपनियों को, विदेशी खरीदारों को बेच देते थे कपड़ा। देखिए कितना रेट हाई हुआ बेटा।
ठीक है। तो इसी तरीके से बेटा हम देखते हैं कि कैसे the Impex garments factory has seventy, एक इम्पेक्स गारमेंट फैक्ट्री है उसमें सेवेंटी वर्कर्स हैं, यानी सत्तर वर्कर्स काम करते हैं लेबर, और उसमें काफ़ी औरतें हैं पुरुषों के मुकाबले। ये वर्कर्स क्या करते हैं, टेम्परेरी बेसिस पे काम करते हैं, यानी डेली बेसिस पे इनको कभी भी निकाल दिया जा सकता है। इसका मतलब ये होता है कि whenever the employer feels that the worker is not needed, जब कंपनी को आवश्यकता होती थी कि एम्प्लॉयर की ज़रूरत नहीं है तो क्या करती थी, उनको निकाल देती थी बिना कुछ कहे। ठीक है, can be asked to leave, कभी भी छोड़ने के लिए कह सकती है। वर्कर्स क्या करते थे, wage are fixed according to their skill, अपने स्किल पे काम करते थे। The highest paid among the workers are tailor who get about three thousand. सबसे ज़्यादा जो टेलर्स होते थे यानी दर्जी थ्री थाउजेंड पर मंथ के हिसाब से पैसा पाते थे। मतलब सबसे ज़्यादा पैसा पाने वालों में केवल टेलर्स थे जो थ्री थाउजेंड पर मंथ पाते थे, बाकी उससे सबका कम ही रहा होगा। Women are employed as helpers, women helpers के तौर पे काम करती थी और क्या क्या वो हेल्प करती थी उसमें, कटिंग का काम करती थी, बटनिंग यानी बटन लगाने का, कटिंग का काम, काटने का कपड़ा, आयरन का काम और पैकेज पैकिंग करने का काम करती थी। कौन, वुमेन्स। और इनको क्या मिलता था इसके बदले, they these jobs have the lowest price, बहुत कम रेट मिलता था। देखिए ये रेट भी दे दिया है कि टेलरिंग में कितना खर्चा, आयरनिंग में, चेकिंग में, आ, बटन, इन सब का क्या रेट था, यानी बहुत लोवेस्ट प्राइस पे ये काम करती थी। ठीक है बेटा। The shirt in the United, अब यूनाइटेड स्टेट का देखिए, अभी तक हमने इंडिया का देखा, अब अब यूनाइटेड स्टेट यानी जब यही कपड़ा तैयार होकर यूनाइटेड स्टेट में देखिए प्रॉफिट, कहने का मतलब किसने थ्री थाउजेंड में परचेज किया, स्टोरेज किया टू हंड्रेड में, एडवर्टाइजिंग फोर हंड्रेड, अब प्रॉफिट हुआ नाइन हंड्रेड। अब कैसे देखिए, A number of shirts are on displayable large clothes shop in the United States में लार्ज बहुत बड़ा कपड़ा दुकान है, कपड़े की दुकान है। एंड are priced, यानी यूनाइटेड स्टेट की बात कर रहे हैं, यहाँ पर कपड़ा व्यापार बहुत बड़ा है, दुकानें बहुत बड़ी बड़ी हैं, इनकी प्राइस के कितनी है, लगभग ट्वेंटी सिक्स डॉलर, ये डॉलर का सिंबल है बेटा, तो डॉलर है। This is much, this is much, sorry that is each, that is each shirt sales for twenty six dollars और अराउंड वन हंड्रेड, वन थाउजेंड एट हंड्रेड, यानी ट्वेंटी छब्बीस डॉलर का मतलब अट्ठारह सौ रुपये। ठीक है बेटा, तो अट्ठारह सौ रुपये लगभग देखा हमने कि यूनाइटेड स्टेट में अगर रुपये में तौल देखा जाए तो एक शर्ट की कीमत अट्ठारह सौ रुपये। Use the diagrams in the margin to fill in the blanks. अब इसमें देखिए डायग्राम आपको यूज करके कैसे करना है, ये डायग्राम है, इसमें, इसमें आपको ये डायग्राम यूज करके ये जो है ये इसको यूज करके आपको देखना है। The business person purchase the shirts from the government exporter to Delhi, कितना पर शर्ट, तो कितना Three thousand three hundred per shirt इसमें कर सकते हैं। ही then spent advertising के लिए उसने की, कितना किया? फोर हंड्रेड किया, ठीक है। फिर इसके बाद इसने क्या किया? एंड अनदर पर शर्ट, और इसने स्टोरेज कितना किया? टू हंड्रेड किया। डिस्प्ले एंड ऑल अदर सारा चार्ज अगर जोड़ के देखा जाए तो इस पर्सन को कितना हुआ, यानी four two six three nine, nine hundred, nine hundred हुआ। तो डिस्प्ले एंड और thus the cost of this person is nine hundred while he sales the shirt for. अब इसने देखे, अब इसने यानी इसने इसमें इतना खर्चा लगाया, थ्री थाउजेंड में एक कपड़े को इसने खरीदा, खरीदा, इसमें टू हंड्रेड का स्टोरेज का थ्रू स्टोरेज किया, मतलब इसमें काफ़ी कुछ चेंजेस किए। टू हंड्रेड रुपये एक कपड़े पे टू हंड्रेड रुपीज़ आया स्टोरेज करने में, थ्री हंड्रेड में खरीदा, और एक शर्ट पे इसने एडवर्टाइजिंग में लगाया फोर हंड्रेड, एक कपड़े की टोटल कीमत हुई नाइन हंड्रेड, और मार्केट में इसमें इसने ले जाके बेच दिया one hundred, one thousand eight hundred, यानी इसको टोटल प्रॉफिट कितना हुआ नाइन हंड्रेड, ठीक है। नाइन हंड्रेड लगाया और एटीन हंड्रेड में बेच दिया, तो कितना फ़ायदा हुआ, नाइन हंड्रेड उसको प्रॉफिट हो गया। देखिए कपड़ा और जो तैयार की थी उसको कितना मिला था। तो इस प्रकार से बेटा ये पूरा इसका दिया गया है कि this profit, तो इसको टोटल प्रॉफिट कितना हुआ नाइन हंड्रेड का, and his profit on one shirt. If he is able to sell a large number of shirt, यदि इस प्रकार से यह बहुत बड़े शर्ट बेचता है कंपनी तो इसको कितना, जब एक शर्ट में नाइन हंड्रेड तो बाकी शर्ट में कितना। तो देखिए बेटा, यानी एक सादा कपड़ा ये फैक्ट्री में जब कॉटन के जरिए घर वाले इसको तैयार करते हुए बस, तो ये फैक्ट्री में गया, फैक्ट्री में इसमें डिजाइन हुई, यानी उसने डिजाइन और बाकी एडवर्टाइजिंग में, डिजाइन एडवर्टाइजिंग में प्रचार में फोर हंड्रेड लगाया, डिजाइनिंग में स्टोरेज में टू हंड्रेड लगाया, खरीदा थ्री था थ्री हंड्रेड में कच्चा माल और बेचा एटीन हंड्रेड में। देखिए कितना इसको, और नाइन हंड्रेड इसको फायदा, फायदा मिला एक शर्ट में, तो बाकी कितना मिलता होगा। The garment exporter, तो इस प्रकार से थ्री हंड्रेड पर प्राइस के हिसाब से खरीदा और, और clothes and other raw material costume और अदर रॉ मटेरियल पे हंड्रेड रुपये पर कॉस्ट में लगाया। The workers wage cost another, दो वर्कर्स थे, जो वर्कर्स थे बेटा उन्होंने क्या किया, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पर शर्ट उनको मिला, यानी अगर पूरा खर्च जोड़ा जाए तो ना वर्कर्स को उसने ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर शर्ट दिया। Cost running office came to twenty five shirt, can you calculate the profit her shirt for the garment exporter. तो इस प्रकार से मतलब अगर उसका खर्चा जोड़ा जाए तो उसने नाइन हंड्रेड कमाया और नाइन हंड्रेड पे उसने, यहाँ पे दिखाते हैं बेटा, नाइन हंड्रेड पे उसने थ्री हंड्रेड में कमाया और रॉ मटेरियल पर उसको सौ रुपये पर शर्ट पे खर्चा आया, यानी सौ रुपये और माइनस कर दिए, एट हंड्रेड हुआ। एट हंड्रेड में से वर्कर्स को ट्वेंटी फाइव रुपीज़ दिया एक शर्ट के लिए, तो उसको टोटल कितने हो गए, यानी एट हंड्रेड में से अगर ट्वेंटी फाइव घटाएंगे तो आप सेवन हंड्रेड सेवेंटी फाइव, और रनिंग ऑफिस में भी उसको सेवेंटी, तो सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ उसको पर शर्ट पे कमाई हुई। Can you calculate the profit. ठीक है, अब आगे देखते हैं बेटा, उसको छोड़िए।
Who are the gainers in the market कौन सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाने वाले हैं मार्केट में, यानी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले। तो a chain of market links आपने देखा कि एक चेन लिंक बन जाती है प्रोड्यूसर कॉटन से लेके और बायर्स सुपर मार्केट तक, ठीक है? ठीक है, अब बाइंग एंड सेलिंग खरीदार और बिक्री से लेके हम क्या पाते हैं कि एक प्रकार का चेन है। अभी क्या है who are the people who are involve in this process of buying कौन कौन से ऐसे लोग हैं जो बाइंग में और सेलिंग में इन्वॉल्व हैं, यानी उत्पादन से लेके बिक्री तक में पूरे इसमें हैं, जुड़े हुए हैं, ठीक है। अब did they all gains gains as much कौन सबसे ज़्यादा पाता है पैसा कमाई? There were there were people who made profits in the market कौन मार्केट में कमाई सबसे ज़्यादा करता है? And there were some who did not gain as a much from his buying selling और किसे उतना नहीं प्रॉफिट मिल पाता। चाहे बाइंग खरीद में, चाहे बिक्री में। मतलब कौन ऐसा है जो सबसे ज़्यादा कमाता है, कौन ऐसा है जो काम के अनुसार उतना पैसा नहीं पा पाता है प्रॉफिट में तो ये सब। ठीक है, इसमें क्या है कि despite their having toiled very hard ये बहुत कठिन है बताने का एक विषय है कि they earn little कि they earn कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बहुत कम पाते हैं। Can you place them in the table सुन, क्या हम उसको टेबल में बना सकते हैं? तो देखिए इसमें क्या दिया है। इसमें बेटा यही दिया है कि इसमें हमको ये बताना पड़ेगा people who gain in the market किसने किसने सबसे ज़्यादा फ़ायदा कमाया। अब people who did not gain as market in the कौन कौन नहीं कमाया। तो इसमें लेबर भी हो सकते हैं जिनको पैसा बहुत कम मिला, जिनको फ़ायदा बहुत कम हुआ, बुनकर भी हो सकते हैं, वेबर्स कमाने वाले कौन हो सकते हैं, व्यापारी हो सकते हैं, मर्चेंट और सुपर और सुपर मार्केट का मालिक। ठीक है, तो ये देखते हैं बेटा, इसको थोड़ा सा जूमिंग कर देते हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं बेटा इसका। The foreign businessman, जो फॉरेन यानी विदेशी जो बिजनेस पर्सन है, व्यापारी, वो क्या करते हैं, मेड ह्यूज प्रॉफिट, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट पाते हैं, तो इसमें प्रॉफिट वाले में इसको रखेंगे। Compare to this government exporter made only moderate profit. Government exporter जो होते हैं यानी सरकारी जो एक्सपोर्टर होते हैं जो बनाते हैं उनको बहुत, उनको औसत दर्जे का मिलता है, तो इसमें रख सकते हैं। अदर हैंड से देखें तो the earning of the workers, जो वर्कर्स हैं उनकी कमाई government exporter factory are barely enough to cover their day to day needs, यहाँ रख सकते हैं उनको क्योंकि वर्कर्स को भी बहुत कम मिलता है, डे टू डे आवश्यकता होती है उनको। हम फिर क्या देखते हैं कि we saw the small cotton farmer, small cotton farmer और, और उसके बाद वेबर्स इरोड के, इनको लॉन्ग काम करते हैं, हार्ड काम करते हैं, लेकिन इनको but they did not get a fair price, लेकिन इनको मार्केट से बहुत अच्छा प्राइस नहीं मिलता है अपने प्रोड्यूस के मुकाबले, तो इसमें इनको रख सकते हैं। The merchant, अब व्यापारी या ट्रेडर्स जो होते हैं आर समवेयर इन बिटवीन, इनके बीच में होते हैं, किसके मुकाबले, वेबर्स के मुकाबले जो मर्चेंट होते हैं वो अच्छे, तो इनको they have earn more but it is still much less than the exporter. Exporters के मुकाबले इनको कम तो मिलता है लेकिन इनके वेबर्स के मुकाबले इनको अधिक मिल सकता है, तो इसमें भी उनको रख सकते हैं। ठीक है, Not everyone gains equally in the market. तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं कि मार्केट में सब एक जैसा बराबर नहीं पाते, यानी उत्पादन से लेके प्रोडक्शन से लेके लास्ट में सेलिंग तक के बीच में सब लोग अपने काम के बदले बहुत ऐसे हैं जो पैसा नहीं पाते हैं। कुछ लोग ज़्यादा पैसा, कुछ लोग कम पैसा, यानी सब में इक्वलिटी नहीं है। Democracy is also about getting a fair wage in the market. लोकतंत्र जो है वो क्या पाता है कि एक मार्केट में मतलब एक फेयर होना चाहिए डेमोक्रेसी के आधार पे, एक अच्छा होना चाहिए। लेकिन वेदर it is Kanta और स्वप्ना, इस प्रकार से हमने क्या देखा कि कांता या स्वप्ना जो होती इनकी family, if family don't earn enough how would they think of themselves as equal to others. उनको अदर के अन्य के मुकाबले इक्वल पैसा या बराबर या अच्छा पैसा नहीं मिलता है। ठीक है बेटा। तो on one hand the markets offers people opportunity for work. जो अदर देखें हम मार्केट में तो उन्होंने क्या वर्क के बारे में बहुत अपॉर्चुनिटी है लोगों को, सेल थिंग्स और किसकी कि दे ग्रो और प्रोड्यूस, अपने प्रोड्यूस को ग्रो करें, तैयार करें, काफ़ी opportunity. It could be the farmer selling cotton, farmer अपने सेल कॉटन को सेलिंग कर सकते हैं, या वेबर प्रोड्यूसिंग क्लोथ, या वेबर जो है अपने कपड़े को प्रोड्यूस करते हैं। तो ये कंपटीशन ही है बेटा इसके मामले में। ऑन द अदर हैंड, लेकिन अगर अगले तरीके से हम देखें, मतलब हमने ये तो देख लिया कि जॉब की अपॉर्चुनिटी है, लेकिन हमने अगर दूसरे तरीके से देखा तो it is usually the rich and the powerful, कि इसमें धनी और शक्तिशाली, तो शक्तिशाली लोगों का एक समूह भी बेटा हम देखते हैं कि they get the maximum money, वो मार्केट से बहुत अधिक से अधिक पैसा कमाते हैं। These are the people who have money and own the factory, वो क्या करते हैं अपने ज़्यादा से ज़्यादा, these are the people, और ये लोग जो होते हैं who have money and own the factory, अपने फैक्ट्री से बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। लार्ज इनके पास बड़ी बड़ी दुकानें हैं, बड़े बड़े लैंड हैं, यानी ज़मीनें हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। और जब अगर पुअर लोगों को देखें तो poor have to depend, poor किस पे डिपेंड है, रिच पे और प्योर और पावरफुल वेरियस थिंग्स, यानी उनके पास कुछ नहीं था, केवल उनके पास दुकानें हुई बड़े बड़े लोगों के पास, लेकिन एडवर्टाइजिंग और फैक्ट्रियों की वजह से वो बड़े बड़े अमीर हो गए। लेकिन प्रोडक्शन जैसे स्वप्ना जैसे लोग जो थे वो लोन लेके और किस तरीके से खेती कर रहे हैं स्मॉल फार्मर उनके, यानी एक शर्ट की कीमत कहाँ से स्टार्ट। फॉर रॉ मटेरियल अगर हम देखेंगे कच्चा माल और मार्केटिंग के सामान को देखेंगे तो weavers in the putting out system, putting out system भी हमने देखा वेवर्स का कि कैसे वो माल कम रेट पे तैयार करते हैं मर्चेंट के द्वारा दिए गए सामान से। And most often for employment, और हमने एम्प्लॉयमेंट भी देखा कि इसमें वर्कर जो गारमेंट फैक्ट्री में काम करते हैं, ये भी देखा। बिकॉज क्यों, क्योंकि ये जो डिपेंड है ये सारे डिपेंड किस में है, उसी फैक्ट्री पर। तो the poor are exploited in the market, गरीब क्या करता है? पूरी तरीके से मार्केट पे निर्भर है। There are way to overcome this such as forming cooperative of producer and ensuring the laws are followed strictly. इस प्रकार से जो एक कोऑपरेटिव्स है, ये प्रोड्यूसर्स को बहुत अच्छे तरीके से इंश्योरिंग करती हैं और उनको स्ट्रिक्टली तरीके से फॉलो करती हैं। लास्ट चैप्टर में हमने क्या देखा था कि we will read about how one such fish, एक फ़िश वर्कर्स के बारे में देखा था। A cooperative was started on the Tawa river, जो तवा वही तांबा जिसको पहले पढ़े थे, तो तवा रिवर्स के बारे में, मछली के, के बारे में देखा था। और इसमें हमने कपड़े उद्योग के बारे में देखा कि कैसे कैसे स्थिति बदलती है, कि जो कपड़ा जहाँ से तैयार होता है वहाँ से कैसे किस स्थिति में पहुँच। तो बेटा ये आपका यहीं पे कंप्लीट होता है, ओके, यहीं पे आपका कोर्स कंप्लीट होता है, मतलब चैप्टर नंबर एट। इसमें कुछ एक ये अलग से है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या है, ए एस डी जी है। इस पर आप इसको सर्च भी कर सकते हैं इस पर नेट पे। ये देखिए क्या है, इसके बारे में कुछ बताया गया है, काम करने वाली कामकाजी महिलाओं के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो हमने स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखा इस चैप्टर को, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा बेटा। Okay, thank you.